दोस्तों, अजय देवगन की मूवी Maidaan Box Office से अब हटने का नाम नहीं ले रही है। फिल्म का बिजनेस कई बार हिचकोले खा चुका है, लेकिन फिर भी ये मूवी थिएटर से जाने को राजी नहीं है। हालांकि वीकेंड Maidaan movie को थोड़ी राहत दे रहा है। इस बार भी फिल्म ने शनिवार और रविवार को ठीक-ठाक बिजनेस किया, लेकिन मंडे टेस्ट ने आते ही इस मूवी को सांप की तरह डस लिया और कमाई खिसक कर नीचे आ गई है। Maidaan movie इस साल ईद के मौके पर रिलीज हुई थी। इस मूवी का मुकाबला बड़े बजट में बनी Bade Miyan Chote Miyan movie के साथ था। ये क्लैश साल 2024 का सबसे बड़ा क्लैश साबित रहा, जिसका खामियाजा दोनों मूवी को भुगतना पड़ा। बॉक्स ऑफिस पर Maidaan movie को रिलीज हुए तीन हफ्ते पूरे हो चुके हैं। शुरुआत से लेकर अब तक फिल्म ने कई उतार चढ़ाव भी देखे हैं। फिलहाल दोस्तों, इस मूवी को सिनेमाघरों में आए हुए 26 दिन कंप्लीट हो चुके हैं। वहीं दूसरी ओर अक्षय कुमार और टाइगर श्रॉफ की मूवी Bade Miyan Chote Miyan का बिजनेस भी काफी निराशाजनक बना हुआ है। फिल्म अपने पहले हफ्ते में ही घुटने टेकने लग गई थी। करोड़ों के बजट में बनी Bade Miyan Chote Miyan movie से प्रोड्यूसर जैकी भगनानी को काफी ज्यादा उम्मीदें थी। रिलीज के पहले उन्होंने कई बड़े दावे किए थे, लेकिन थिएटर्स में दस्तक देने के बाद Bade Miyan Chote Miyan movie की धज्जियां उड़ रही हैं। अक्षय कुमार टाइगर श्रॉफ की फिल्म Bade Miyan Chote Miyan पर करोड़ों रुपए खर्च किए गए हैं। इस मूवी में भारी भरकम वीएफएक्स और एक्शन सीन्स की भरमार है, लेकिन कमाई के मामले में फिल्म सिर्फ फिसलती हुई जा रही है। Bade Miyan Chote Miyan movie के बिजनेस की हालत अब इतनी बुरी हो गई है कि करोड़ों की लागत में बनी ये फिल्म लाखों में कमाई कर रही है। थिएटर्स में फिल्म रिलीज के 26 दिन पूरे हो चुके हैं। हालांकि लागत निकालने से अभी ये मूवी कोसों दूर है। वहीं तीसरा हफ्ता Bade Miyan Chote Miyan movie के लिए और भी बुरा रहा है। ईद पर रिलीज हुई Bade Miyan Chote Miyan movie ने बॉक्स ऑफिस पर शुरुआत 15 करोड़ रुपए के साथ की थी। इसे इस मूवी की अच्छी शुरुआत माना जा रहा था, लेकिन दूसरे ही दिन इस मूवी का बिजनेस आधा हो गया। इस मूवी को भी अब सिनेमाघरों में आए हुए 26 दिन कंप्लीट हो चुके हैं। फिलहाल दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Bade Miyan Chote Miyan movie के साथ साथ Maidaan movie के टोटल box office collection के बारे में। आखिर इन दोनों मूवी ने अपने 26 दिनों में इंडिया के साथ साथ दुनिया भर से कितने रुपए की कमाई कर ली है, जानेंगे इस वीडियो में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप अक्षय कुमार, टाइगर श्रॉफ या फिर अजय देवगन को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और कमेंट में जरूर बताना कि आपको इन दोनों मूवी में से कौन सी मूवी अच्छी लगी। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Bade Miyan Chote Miyan movie के box office collection के बारे में। अली अब्बास जफर के निर्देशन में बनी Bade Miyan Chote Miyan movie में हाई ऑक्टेन एक्शन सीक्वेंस से लेकर कॉमेडी और रोमांस सब कुछ डाला गया था। हर किसी को उम्मीद थी कि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर गर्दा उड़ा देगी, लेकिन ईद जैसे त्योहार पर रिलीज होने के बाद भी इस फिल्म ने बेहद कम कमाई की है। Bade Miyan Chote Miyan movie के डे बाय डे कलेक्शन की बात करें तो इस मूवी ने अपने ओपनिंग डे पर यानी कि पहले दिन 15 करोड़ पैंसठ लाख रुपए का कारोबार किया था। दूसरे दिन इस मूवी ने 7 करोड़ 60 लाख रुपए कमाए, तीसरे दिन 8 करोड़ 50 लाख रुपए, चौथे दिन 9 करोड़ 5 लाख रुपए, पांचवें दिन 2 करोड़ 50 लाख रुपए, छठे दिन 2 करोड़ 40 लाख रुपए, सातवें दिन 2 करोड़ 55 लाख रुपए, वहीं आठवें दिन इस मूवी ने 1 करोड़ पैंसठ लाख रुपए का कारोबार किया था। इस तरह से Bade Miyan Chote Miyan movie ने अपने पहले वीक में उनचास करोड़ नब्बे लाख रुपए की कमाई कर ली थी। वहीं बात करें इस मूवी के दूसरे वीक के कलेक्शन के बारे में तो इस मूवी ने अपने दूसरे वीक में टोटल 8 करोड़ 60 लाख रुपए का कलेक्शन किया था। वहीं इस मूवी को अब सिनेमा घरों में आए हुए 3 वीक कंप्लीट हो चुके हैं। इस मूवी ने अपने तीसरे वीक में टोटल 3 करोड़ 90 लाख रुपए का कलेक्शन किया था। दोस्तों वहीं अब इस मूवी के 26वें दिन की कमाई के शुरुआती आंकड़े भी सामने आ चुके हैं। अब तक की मिली हुई रिपोर्ट के मुताबिक Bade Miyan Chote Miyan movie ने अपने 26वें दिन सिर्फ 25 लाख रुपए की कमाई की है। Maidaan movie को हिंदी भाषा के साथ साथ तमिल, तेलुगु, मलयालम और कन्नड़ भाषा में रिलीज किया गया था। बात करें इस मूवी की सभी भाषाओं के कलेक्शन के बारे में तो इस मूवी ने अभी तक हिंदी भाषा से 63 करोड़ 35 लाख रुपए कमाए हैं, तमिल भाषा से 35 लाख रुपए, तेलुगु भाषा से 28 लाख रुपए, मलयालम भाषा से 1 लाख रुपए, वहीं कन्नड़ भाषा से भी इस मूवी ने 1 लाख रुपए का बिजनेस किया है। बात करें इस मूवी के टोटल box office collection के बारे में तो इस मूवी का टोटल इंडिया नेट कलेक्शन अब 64 करोड़ रुपए हो चुका है। वहीं इस मूवी का टोटल इंडिया ग्रोस कलेक्शन 76 करोड़ 10 लाख रुपए हो गया है। Bade Miyan Chote Miyan movie की दुनिया भर की कमाई की बात करें तो इस मूवी ने अभी तक 109 करोड़ 10 लाख रुपए की कमाई कर ली है। Bade Miyan Chote Miyan movie का निर्देशन अली अब्बास जफर ने किया है। अली अब्बास जफर के डायरेक्शन में बनी Bade Miyan Chote Miyan movie का रिलीज से पहले काफी तगड़ा बज बना था। दरअसल फिल्म के ट्रेलर में अक्षय कुमार और टाइगर श्रॉफ के होश उड़ा देने वाले एक्शन सीक्वेंस ने लोगों की फिल्म को लेकर एक्साइटमेंट लेवल को काफी ज्यादा ऊपर पहुंचा दिया था। वहीं काफी उम्मीदों के साथ Bade Miyan Chote Miyan movie को 11 अप्रैल को ईद के मौके पर रिलीज किया गया। Bade Miyan Chote Miyan movie की स्टार कास्ट की बात करें तो फिल्म में अक्षय कुमार और टाइगर श्रॉफ, मानुषी छिल्लर और अलाया एफ ने अहम रोल प्ले किया है। इस फिल्म में साउथ के सुपरस्टार पृथ्वीराज सुकुमारन ने विलन का रोल प्ले किया है। इस फिल्म में एक्शन के साथ साथ कॉमेडी का तड़का भी देखने को मिला है। दोस्तों अब बात करते हैं maidaan movie के box office collection के बारे में। अमित शर्मा के निर्देशन में बनी स्पोर्ट्स ड्रामा मूवी maidaan में अजय देवगन ने फुटबॉल कोच सैयद अब्दुल रहीम का किरदार निभाया है। फिल्म में अभिनेता के अभिनय की तो काफी तारीफ हो रही है।
लेकिन मूवी बॉक्स ऑफिस पर उस तरह से कमाई नहीं कर पा रही जैसे अजय देवगन की शैतान मूवी ने की थी। अमित शर्मा के डायरेक्शन में बनी इस फिल्म की लागत 100 करोड़ रुपए बताई जा रही है। दोस्तों इस मूवी की कमाई की बात करें तो इस मूवी ने अपने पहले दिन पेड प्रीव्यू को मिलाकर 7 करोड़ 10 लाख रुपए का टोटल कलेक्शन किया था। तो वहीं दूसरे दिन maidaan movie ने 2 करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए की कमाई की थी। तीसरे दिन इस मूवी ने 5 करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए कमाए। चौथे दिन 6 करोड़ 40 लाख रुपए, पांचवें दिन 1 करोड़ 50 लाख रुपए, छठे दिन 1 करोड़ 60 लाख रुपए, सातवें दिन 2 करोड़ रुपए, वहीं आठवें दिन इस मूवी ने 1 करोड़ 25 लाख रुपए का कारोबार किया था। इस तरह से maidaan movie ने अपने पहले वीक में टोटल 28 करोड़ 35 लाख रुपए कमा लिए थे। नब्बे दिन इस मूवी ने 1 करोड़ 45 लाख रुपए कमाए। बात करें इस मूवी के दूसरे वीक के कलेक्शन के बारे में तो इस मूवी ने अपने दूसरे वीक में टोटल 9 करोड़ पिचानवे लाख रुपए की कमाई की थी। इस मूवी को अब सिनेमा घरों में आए हुए 3 वीक से ज्यादा का समय हो चुका है। बात करें इस मूवी के तीसरे वीक के कलेक्शन के बारे में तो इस मूवी ने अपने तीसरे वीक में 7 करोड़ 30 लाख रुपए का कलेक्शन किया था। दोस्तों वहीं अब इस मूवी के 26वें दिन की कमाई के शुरुआती आंकड़े भी सामने आ चुके हैं। अब तक की मिली हुई रिपोर्ट के मुताबिक maidaan movie ने अपने 26वें दिन 45 लाख रुपए की कमाई कर ली है। maidaan movie को सिर्फ हिंदी भाषा में रिलीज किया गया था। इस मूवी के box office collection की बात करें तो इस मूवी का टोटल इंडिया नेट कलेक्शन अब 48 करोड़ पिचासी लाख रुपए हो चुका है। वहीं इस मूवी का टोटल इंडिया ग्रोस कलेक्शन 58 करोड़ 15 लाख रुपए हो चुका है। maidaan movie के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की बात करें तो इस मूवी ने अभी तक दुनिया भर से 65 करोड़ 90 लाख रुपए की कमाई कर ली है। दोस्तों maidaan movie की स्टार कास्ट की बात करें तो maidaan movie में अजय देवगन के अलावा प्रियामणि और गजराज राव भी मुख्य भूमिका में दिखाई दिए हैं। इस मूवी का निर्देशन अमित रविंद्रनाथ शर्मा ने किया है, तो वहीं इसके निर्माता बोनी कपूर हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और कमेंट में जरूर बताना कि आपका इन दोनों मूवी के बारे में क्या कहना है। मिलते हैं किसी नए अपडेट के साथ।